इस तरीके से आप memes video के ऊपर reaction video बना सकते हो और इस तरीके से आप memes video के ऊपर reaction video बनाने वाला थंबनेल भी बना सकते हो। तो दोस्तों अभी के टाइम में memes video बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर और वायरल होते हैं और आजकल reaction video का भी डिमांड सर चढ़ के है, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा है reaction video का डिमांड। और अगर ऐसे में हम memes video के ऊपर reaction video बनाएंगे तो गजब तरीके से हमारे वीडियो परफॉर्मेंस करेंगे और वीडियो वायरल होंगे। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ memes video par reaction video kaise banaye. तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए memes video par reaction video kaise banaye वो जानते हैं बिना किसी इंट्रो के। बाय the way video को लाइक करके 100 लाइक कंप्लीट करवा दीजिएगा। तो memes video par reaction video बनाने के लिए आपके पास दो मोबाइल होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और हमेशा की तरह किसी भी वीडियो पर reaction video बनाने के लिए आपको ये दो कामें भी करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जिसमें से पहला काम है इंट्रो शूट करना, दूसरा काम है आउट्रो शूट करना। तो जो आपके पास दो मोबाइल होंगे उनमें से किसी भी एक मोबाइल को लेकर अगर आपके पास ट्राइपॉड है तो ठीक है, ट्राइपॉड नहीं है तो किसी ऐसे जगह पर लेके चले जाना है जहां से आपका मोबाइल जरा सा भी हिल डोल ना करे, उस हिसाब से आप मोबाइल को इस तरीके से खड़ा करके रख दीजिएगा। उसके बाद आपको दूसरे मोबाइल में आपको memes video डाउनलोड कर लेना है। और मैं आपको बता देता हूं कि आपको memes video कहां से डाउनलोड करना है। आप यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करके सर्च बॉक्स पर जाके सर्च कर लीजिएगा the boys memes. ये आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है the boys memes, ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं। तो आप the boys memes search करेगा यूट्यूब पर जाके और आपको ढेर सारे memes video मिल जाएंगे, तो आपको डाउनलोड कर लेना है। ध्यान रहे किसी ऐसे वीडियो को आपको डाउनलोड नहीं करना है जिस पर ऑलरेडी किसी ने भी रिएक्ट कर रखा है या फिर उसके ऊपर उन्होंने रिव्यू दे रखा है। आपको वैसे memes video डाउनलोड करना है जो लवारिस पड़ा हुआ है, बोले तो उसमें सिर्फ और सिर्फ मीम्स ही है, उस वीडियो को आपको डाउनलोड कर लेना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, जो आपने एक मोबाइल आगे खड़ा करके रखा है उसमें आपको इंट्रो शूट करना है। उसके लिए आपको उसमें रिकॉर्डिंग को स्टार्ट कर देना है और आपको कुछ इस टाइप का इंट्रो शूट करना है, जैसे कि हेलो एवरीवन, जैसा कि आपके चैनल का नाम जो भी होगा, मान के चल कि आपके चैनल का नाम है RJ Tech 2M, तो आप यहाँ पर यह कह सकते हो हेलो दोस्तों, या फिर hello everyone it's me RJ tech 2M, और आज हम रिएक्ट करने वाले हैं the boys memes पर या फिर डंक मीम्स पर या फिर मीम्स पर, जो भी आपने लिया होगा उस मीम का आपको नाम ले लेना है और उसके बाद करना है चलिए देखते हैं। तो यही बोल के आपको इंट्रो शूट कर लेना है और उसके बाद जो आपने दूसरे मोबाइल में memes video डाउनलोड किए होंगे उस वीडियो को आपको यहाँ पर अब प्ले करना है और रिएक्ट करना है।
मेरे पास एक वरदान है, मेरे को इस फोन पे दुनिया भर का खबर वक्त से पहले मिलता है।
जैसे कि यहाँ पर मान के चल के मैं यहाँ पर प्ले कर देता हूँ, हालांकि ये तो अभी डिब्बा है, एग्जाम्पल के तौर पर मान के चल के आपने यहाँ पर प्ले कर दिया, उसके बाद आपको यहाँ पर रिएक्ट करना है।
आज मेरी किस्मत ने पलटी मारी है। मैं तुम लोग के बिना कहीं नहीं जाऊंगा, जिधर भी जाएंगे साथ में जाएंगे, फिर चाहे वो फाइव स्टार होटल हो या फिर शमशान।
जैसे देखिए, अच्छा
ये देख, फेमस सिंगर कवि कपूर के गाने पर लगा बैन।
हाँ हाँ लगता है ये मीम्स बहुत बढ़िया होने वाला है।
एलिजा डिसूजा नामक एक्ट्रेस का हुआ एमएमएस लीक। फोटो है क्या?
बस कुछ ही इसी हिसाब से आपको रिएक्ट करना है। जितने देर का वीडियो रहेंगे उतनी देर तक आपको रिएक्ट करना है और जब पूरा वीडियो खत्म हो जाए, रिएक्ट करने के लिए पूरा खत्म हो जाए, उसके बाद आपको आउटरो शूट करना है। आउटरो कैसे शूट करना है तो आपको ये मेरा मीम्स कैसा पसंद आई है आप अपने अंदाज में भी बोल सकते हो आउटरो, तो आप अपने हिसाब से इसको बोल लीजिएगा। उसके बाद आपको रिकॉर्डिंग को ऑफ कर देना है और उसके बाद आपको एडिटिंग पर काम करना है। तो एडिटिंग कैसे करना है मोबाइल की स्क्रीन पर ले चल के आपको बताता हूँ, बट आगे बढ़ने से पहले वीडियो को तो लाइक कर दो। तो उसके लिए आपको सबसे पहले काइन मास्टर एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो काइन मास्टर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको sixteen into nine resolution select करके क्रिएट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर वो वीडियो सेलेक्ट करना है जो आपने रिकॉर्ड किए थे। तो यहाँ पर मैंने ये वाला वीडियो रिकॉर्ड किया था तो मैंने इसको सेलेक्ट यहाँ पर कर लिया है। आपको भी सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको इनमें से इंट्रो निकाल के रख लेना है। तो यहाँ पर मैंने इंट्रो निकाल के रख लिया है, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो आपको भी इसी तरीके से जो भी इंट्रो होगा आपका वो इंट्रो आपको यहाँ पर निकाल के रख लेना है। और उसके बाद यहाँ पर हमने रिएक्ट किया है तो वो वाला वीडियो यहाँ पर आपको रख लेना है। और उसके बाद यहाँ पर हमारा आउट्रो है, यहाँ पर देख सकते हो आउट्रो भी हो गया, ये वीडियो हमारा भी हो गया जिस पर हमने रिएक्ट किया है वो भी हो गया, और यहाँ पर इंट्रो भी हो गया है। तो अब आपको यहाँ पर करना क्या है, आपने जहाँ से भी वीडियो पर रिएक्ट करना स्टार्ट किया हो वहाँ पर आपको ये कर्सर ले जाना है। जैसे कि मान के चल के हमने यहाँ से रिएक्ट करना शुरू किया तो हमने यहाँ पर कर्सर ले गए हैं और उसके बाद आपको लेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको मीडिया पर क्लिक कर देना है और जो आपने memes video डाउनलोड किए होंगे वो वाला वीडियो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हमने इस वीडियो को सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर ये कुछ डिस्क्लेमर रहेंगे तो ये डिस्क्लेमर और इनके चैनल का नाम रहेंगे, तो ये सब आपको कट कर देना है, ठीक है। यहाँ से शुरू है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ट्रिम पर क्लिक करना है, ट्रिम लेफ्ट करके आपको इसको जो है इस तरीके से कट कर देना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से शुरुआत में ले आना है, जहाँ से भी आपने रिएक्ट करना स्टार्ट किए होंगे वहाँ तक आपको ले आना है। उसके बाद इस पर क्लिक करना है वीडियो के लेयर पर और थोड़ा साइज इसको छोटा करना है और यहाँ पर आपको जो है नीचे साइड में इसको इस तरीके से यहाँ पर रख देना है, ठीक है। और अगर इसका लोगो दिख रहा है तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर लोगो दिख रहा है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर शुरुआत में चले आते हैं और उसके बाद आपको memes video के लेयर पर क्लिक करना है और उसके बाद थोड़ा सा नीचे आना है और आपको क्रॉपिंग पर क्लिक कर देना है। क्रॉपिंग पर क्लिक करने के बाद जहाँ तक लोगो है वहाँ तक आपको इस तरीके से क्रॉप कर देना है और उसके बाद बैक चले आना है और मैं प्ले करके दिखाता हूँ। देखते हैं।
तो बस आपको इसी तरीके से आपको reaction video बनाना है memes video के ऊपर। तो जहां तक आपका वीडियो होगा वहां तक आपको चले जाना है और अगर कोई फालतू का पार्ट बचे उस पर क्लिक करके आप इसी तरीके से ट्रिम राइट करके हटा दीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद आपका memes video के ऊपर reaction video बन के तैयार हो चुका है। तो अब आपको यहाँ पर क्लिक करके सेव आज वीडियो पर क्लिक करके इसको सेव कर लेना है। और चलो अब मैं आपको बताता हूँ कि इसका थंबनेल कैसे बनाना है। थंबनेल बनाने के लिए आपको पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद ये न्यू टेक्स्ट आ रहा है तो इसको इस तरीके से डिलीट करके हटा देना है। और उसके बाद आपको थ्री डॉट के लाइन दिखेगा तो उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद इमेज साइज पर आपको क्लिक कर देना है और वेट पर क्लिक करना है और इसको इस तरीके से एडिट करके हटा देना है। और यहाँ पर आपको लिखना है सेवन सिक्स एट जीरो और उसके बाद हाइट पर भी क्लिक करना है और इसको भी इस तरीके से एडिट करके हटा देना है। और यहाँ पर आपको लिखना है फोर थ्री टू जीरो और उसके बाद इसको ओके कर देना है। ओके कर देने के बाद आपको फिर से थ्री डॉट के लाइन पर क्लिक करना है और अब आपको ऊपर साइड में जो ऑप्शन आ रहा है यूज इमेज फ्रॉम गैलरी का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपको कुछ इस टाइप का सिमिलर फोटो आपको यहाँ पर क्लिक करवा लेना है, या फिर ये फोटो इस बगल रहे, आप अपने हिसाब से इस हिसाब से आपको एक फोटो खिंचवा लेना है और उसको सिलेक्ट कर लेना है और इसको इस तरीके से टिक कर देना है। और उसके बाद अब आपको फिर से प्लस का आइकन मिलेंगे तो आपको प्लस पर क्लिक कर देना है और फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद जो भी आपने memes video डाउनलोड किए थे उसका जो भी थंबनेल था उस थंबनेल को भी आपको डाउनलोड कर लेना है और उसके बाद उसको सिलेक्ट कर लेना है और इसको टिक कर देना है। टिक कर देने के बाद इसका साइज थोड़ा छोटा करना है और यहाँ पर आपको आके रख देना है इस तरीके से। और उसके बाद आपको फिर से यहाँ पर क्लिक करना है और थोड़ा इधर आना है। आने के बाद आपको स्ट्रोक पर क्लिक करना है और इसको इनेबल कर देना है और यहाँ पर व्हाइट पर सिलेक्ट कर देना है और इसको इस तरीके से टिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ए जैसा ऑप्शन आ रहा है तो आपको ए पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको टेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर एडिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है द और उसके बाद बॉयज़, the boys आपको लिख देना है और इसको इस तरीके से ओके कर देना है और इसका साइज आप बड़ा कर लीजिएगा इस हिसाब से। और उसके बाद आपको फ़ॉन्ट बदलने के लिए इधर आना है और यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे फ़ॉन्ट डाउनलोड करके रखा है, लेकिन आप सबने डाउनलोड नहीं किए होंगे तो आपको फ़ॉन्ट पर ही क्लिक करना है और फ्री वाला फ़ॉन्ट आपको यूज करना है, जिसमें से ये डेज का ऑप्शन जो आ रहा है तो आपको डेज पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद नीचे साइड से थोड़ा इधर घिसका के आना है और स्ट्रोक पर क्लिक कर देना है। स्ट्रोक पर क्लिक कर देने के बाद इसको इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद टिक पर क्लिक कर देना है। टिक पर क्लिक कर देने के बाद इसका साइज थोड़ा छोटा कर लेना है अपने एडजस्टमेंट के हिसाब से। और उसके बाद फिर से the boys पर आपको क्लिक करना है और इसको कॉपी कर लेना है और नीचे साइड ले आना है और एडिट पर क्लिक करके अब आपको यहाँ पर लिखना है मीम्स। आपको यहाँ पर मीम्स लिखना है और इसको ओके कर देना है और इसको इस तरीके से साइड में नीचे आपको इस तरीके से रख देना है। उसके बाद आपका थंबनेल बनके तैयार हो जाएगा। और इस थंबनेल को सेव करने के लिए ऊपर साइड में आपको सेव का ऑप्शन आ रहा होगा तो आपको सेव पर क्लिक करना है और उसके बाद सेव एज इमेज पर क्लिक करके सेव टू गैलरी पर क्लिक करके इसको सेव कर लेना है।
तो इस तरीके से आप memes video के ऊपर reaction video बना सकते हो। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके जरूर से बता दीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना एंड देखते रहिए RJ Tech 2M। अब by the way reaction video kaise banaye वो जानने के लिए इस वीडियो को जरूर से देखिएगा, या फिर reaction short video kaise banaye वो जानने के लिए इस वीडियो को जरूर से देखिएगा, बहुत यूजफुल है आप सब के लिए।